हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2022 की Love Tarot Reading. और अभी मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप personal session चाहते हैं या फिर किसी भी रीज़न के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं, आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा। और हो सकता है देखिए जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है, लेकिन अगर आप व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो आपको जवाब ज़रूर मिलेगा और आप अपना personal session भी बुक करा सकते हैं। और देखिए कॉन्टैक्ट नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मेंशन है, उसी पे ही आप व्हाट्सएप कॉल और मैसेज मुझे कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2022 की Love Tarot Reading.
तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कि मई 2022 में आपकी Love Life कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं स्कॉर्पियोज, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है टेन ऑफ पेंटिकल्स। और देखिए टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड फैमिली का होता है, लॉन्ग टर्म कमिटमेंट का होता है, स्टेबिलिटी सिक्योरिटी का होता है। और कुछ ऐसा ही कुछ टाइम से मई स्टार्टिंग में या मई मंथ में आप लोगों के लिए रहता हुआ दिख रहा है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आप लॉन्ग टर्म कमिटमेंट अगेन अपने Partner के साथ चाह रहे हैं, एक फैमिली चाह रहे हैं, एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी इस Relationship के लिए चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि फैमिली की इन्वॉल्वमेंट या फिर फैमिली की इंटरफेरेंस रह रही है। और देखिए किसी की भी फैमिली हो सकती है स्कॉर्पियोज, आपकी भी फैमिली हो सकती है, आपके Partner की भी फैमिली हो सकती है। क्योंकि ये कार्ड आप लोगों के लिए है तो आपके लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। और कुछ के लिए हो सकता है कि family get together, family celebration आपके घर में हो रही है। और यहाँ पे देखिए क्रूसिबल का कार्ड कहता है कि कहीं आप इस Relationship को कंटेन करना चाह रहे हैं, कहीं यू नो हो सकता है कि मन ही मन एक टेस्टिंग, एक ट्रायल भी आपके मन में अपने Partner को लेके, इस Relationship को लेकर चल रहा है। कहीं यू नो आपको ऐसे लग सकता है कि यही राइट टाइम है एक्शन इनिशिएटिव्स लेने के लिए, आगे बढ़ने के लिए, और उसी से रिलेटेड चीज़ों को आप एनालाइज कर रहे हैं या फिर चीज़ों के बारे में आप सोच रहे हैं।
और देखिए यहाँ पे ten of swords and death के कार्ड्स कहीं एंडिंग और बिगनिंग की बात करते हैं। और फिर से मैं कहूँगी कि ये जनरल रीडिंग है तो ये एंडिंग बिगनिंग सबके लिए डिफर कर सकती है, लेकिन ये दोनों ही कार्ड्स कहते हैं कि जो भी एंडिंग और बिगनिंग हो रही है कहीं इतनी कंफर्टेबल नहीं रह रही है, कहीं you know आपके लिए मुश्किल हो रहा है एंडिंग करना या फिर नई बिगनिंग को थोड़ा सा एक्सेप्ट करना। और कुछ लोगों के लिए देखिए यहाँ पर ये हो सकता है कि पुरानी किसी चीज़ को एंड करके आप अपने Partner के साथ एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं, इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि इस Relationship को ही किसी लेवल पे आप एंड करके अकेले आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और देखिए ये दो एग्जाम्पल्स मैंने दिए हैं, लेकिन सबके लिए अगेन एंडिंग बिगनिंग डिफर कर सकती है, जो कि अनकंफर्टेबल रहती हुई दिख रही है, जिसकी वजह से कुछ इश्यूज, कुछ मसले हो रहे हैं। और देखिए यहाँ पे अंडर प्रेशर का कार्ड भी कहीं इन्हीं एनर्जीज को और ज़्यादा कंफर्म करता है। ये कार्ड कहता है कि कोई चीज़ आप ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे हैं और ये भी थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आप ज़रूरत से ज़्यादा सोच रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आप ज़रूरत से ज़्यादा एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है आप ज़रूरत से ज़्यादा टेंशन ले रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कि कोई चीज़ आप ज़रूरत से ज़्यादा भी कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे अवेयरनेस का कार्ड कहता है कि बहुत ही कॉन्शियस होके, बहुत ही कॉशियस होके आप चीज़ों को डील कर रहे हैं। हो सकता है पीछे कुछ चीज़ें ख़राब हुई, आप उनको ठीक करना चाह रहे हैं, या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि कोई चीज़ ख़राब ना हो जाए, कोई इशू ना हो जाए, और बहुत संभल संभल के भी आप चलना चाह रहे हैं। और देखिए यहाँ पे जो भी चीज़ आप ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे हैं, मैं आपको यही कहूँगी स्कॉर्पियोज़ कि कोई चीज़ कितनी भी अच्छी हो, जब वो ज़रूरत से ज़्यादा होती है तो हमें परेशान करती है। जैसे खाने में नमक बहुत अहम है, लेकिन जब प्रोपोर्शन से ज़्यादा होता है और जितना ज़्यादा होता है उतना ही वो खाना ख़राब होता है। तो इन एनर्जीज़ को ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें, एक बैलेंस अपनी एनर्जीज़ में लेकर आएँ। और देखिए पुरानी चीज़ें भले ही हमें सर्व ना कर रहे हों, लेकिन हमारा एक कंफर्ट जोन हो जा, हो जाता है और you know हम चाहते हैं उनको let go करना, फिर भी हमारे लिए मुश्किल हो जाता है। और नई चीज़ें भले ही कितनी भी अच्छी हों, हम पूरी तरीके से उनसे वाकिफ़ नहीं होते, तो एक एंग्जाइटी सी रहती है, या फिर मैं कहूँगी एक हेल्दी सा फियर। आप बोलेंगे हेल्दी फियर क्या होता है? मतलब आप चाह भी रहे होते हैं और एक कहीं फियर भी रहता है, पता नहीं कैसी रहेंगी चीज़ें, पता नहीं क्या होगा, पता नहीं उस तरीके से होगा नहीं होगा जैसे आप चाह रहे हैं। तो देखिए ये दोनों ही कार्ड्स आपको मैसेज दे रहे हैं कि जितनी जल्दी आप पुरानी चीज़ों को let go करेंगे, नई चीज़ों के लिए एक एक्सेप्टेंस लेकर आएंगे, उतनी ही जल्दी अपने लिए आप एक ब्यूटीफुल एनर्जीज़ को लेकर आएंगे।
एंड अब देखते हैं स्कॉर्पियोस के आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं ten of wands reverse and trust. और देखिए टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं अगेन प्रेशर की बात करता है, बर्डन की बात करता है, बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर लेने की बात करता है। क्योंकि आपके Partner के लिए ये कार्ड रिवर्स है तो कुछ स्कॉर्पियोस के लिए हो सकता है कि आपके Partner के मन में किसी भी तरीके का एक बर्डन था, प्रेशर था, वो कहीं ऑफलोड हो रहा है, कहीं you know वो कम हो रहा है। और कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ज़्यादा ही वो प्रेशर और बर्डन महसूस कर रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए ट्रस्ट का कार्ड कहता है कि जो भी वो सरफेस लेवल के लिए अगेन महसूस कर रहे हैं, मन ही मन कंप्लीट ट्रस्ट खुद पे, आप पे, इस Relationship पे, या फिर जिस गॉड को वो मानते हैं उन पे रखते हुए आगे बढ़ रहे हैं। और देखिए एलिफेंट भी कहीं स्ट्रेंथ को रिप्रेजेंट करता है, तो एक विल पावर, एक डिटर्मिनेशन, एक स्ट्रेंथ भी चीज़ों को डील करने के लिए मन ही मन अगेन वो महसूस करते हुए दिख रहे हैं, या फिर ऐसी उनकी एनर्जीज हैं। लेकिन देखिए यहाँ पे सेवन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि कहीं कुछ चीज़ों से एस्केप करना चाह रहे हैं, कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं लेना चाह रहे हैं, लेकिन you know फिर भी ले रहे हैं और कुछ चीज़ों को अवॉइड करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए ट्रांसफिगरेशन का कार्ड कहता है कि बहुत एक कंप्लीटनेस आपके साथ वो महसूस करते हैं, कहीं आपके साथ एक टुगेदरनेस चाहते हैं, कहीं कंपेनियनशिप का चाहते हैं, और वो भी you know हमेशा के लिए आपका साथ चाहते हैं, हमेशा के लिए you know आपको अगेन अपनी लाइफ में चाहते हैं। और इसीलिए हो सकता है कि वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ से भागना चाह रहे हैं लेकिन नहीं भाग रहे हैं, वो कुछ चीज़ों को अवॉइड करना चाह रहे हैं, एक एस्केपिज्म वाली एनर्जीज़ हैं लेकिन एस्केप नहीं कर रहे हैं। और देखिए एंड में के लिए यहाँ पे the emperor and the courage of love के कार्ड्स एक कंप्लीट शिफ्ट उनकी एनर्जीज़ में आने की बात करता है, एक कंप्लीट अगेन मैं कहूँगी चेंजेस उनकी एनर्जीज़ में आने की बात करता है, जहाँ पे बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस उनको आपके ऊपर, अपने ऊपर आ रहा है, इस Relationship के ऊपर आ रहा है, और बहुत ही करेजियसली, बहुत ही बोल्डली, बहुत ही असर्टिवली, बहुत ही कॉन्फिडेंटली एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं। और देखिए एक मैच्योरिटी भी उनकी एनर्जीज़ में दिख रही हैं, एक कहीं फिर से मैं कहूँगी बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड, बहुत ही सिस्टमैटिक तरीके से वो चीज़ों को डील कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं।
और अब देखते हैं Scorpio's की मई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मई मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है लॉन्ग टर्म कमिटमेंट। और जैसे कि नाम कहता है, ये कार्ड लॉन्ग टर्म कमिटमेंट की बात करता है, मैरिज की बात करता है, एंगेजमेंट की बात करता है, फैमिली स्टार्ट करने की भी बात करता है। देखिए ये कपल बहुत ही नज़दीक बैठा हुआ है और पीछे घर भी है। तो देखिए हमेशा के लिए एक दूसरे का साथ चाहने की भी बात करता है और कुछ ऐसा ही मई मंथ में हो रहा है या फिर आप दोनों चाहते हुए दिख रहे हैं। और आप लोगों के लिए Scorpio टेन ऑफ पेंटिकल्स, आपके Partner के लिए ट्रांसफिगरेशन के कार्ड्स भी कहीं सिमिलर सी एनर्जीज़ की बात करते हैं। लेकिन देखिए लॉन्ग टर्म कमिटमेंट के ऊपर जस्टिस रिवर्स का कार्ड कहता है कि इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ भी एक अनफेयर सी एनर्जीज रह रही हैं, किसी लेवल पे किसी तरीके का इनजस्टिस रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए जनरल रीडिंग होती है तो यहाँ पे ये इनजस्टिस सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस इतनी फेवरेबल नहीं हैं, कुछ के लिए हो सकता है Scorpio's आपका कोई क्लोज सर्कल में से इंसान है या फिर आपके Partner के क्लोज सर्कल में से कोई इंसान है जिनकी वजह से इश्यूज और मसले हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है Scorpio's आप दोनों कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेना चाह रहे हैं और देखिए ये कोई भी डिसीजन, कोई भी चॉइस हो सकती है, लेकिन लॉन्ग टर्म कमिटमेंट से रिलेटेड डिसीजन और चॉइस ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, जिसको लेकर भी कुछ इश्यूज, कुछ मसले हो रहे हैं। यानी कि फिर से आप लोग डिसीजन लेना चाह रहे हैं, चॉइस करना चाह रहे हैं, लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। बहुत ही लॉजिकली हर चीज़ को एनालाइज करना चाह रहे हैं, लेकिन अगेन मैं कहूँगी नहीं कर पा रहे हैं, एक बैलेंस नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं। और शायद इसीलिए यहाँ पर totality and knight of wands reverse के कार्ड्स कहते हैं कि मन ही मन बहुत एक एंथुसियाज्म है, बहुत एक एक्साइटमेंट है, एक हैप्पीनेस है, एक जॉय है, चीज़ों को लेकर एक क्लैरिटी भी आती हुई दिख रही है। लेकिन सरफेस लेवल के लिए नाइट ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि चीज़ें उस तरीके से आगे नहीं बढ़ रही हैं या फिर उतनी स्पीड से आगे नहीं बढ़ रही हैं जितना आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक चाह रहे हैं, यानी कि मूवमेंट को लेकर कुछ इश्यूज़ हैं। यहाँ पे देखिए कुछ Scorpio's के लिए ये भी हो सकता है या फिर उनके Partner के लिए हो सकता है कि आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं, अगेन आपके Partner ट्रैवल करना चाह रहे हैं और ट्रैवल प्लान्स डिले हो रहे हैं, पोस्टपोन हो रहे हैं, या फिर ट्रैवल से रिलेटेड मसले हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि सडन चेंजेस आप लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, नहीं हो रहे हैं, या फिर सडन चेंजेस से रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले हैं। तो देखिए नटशेल में एक हैप्पीनेस, एक जॉय है, लेकिन साथ ही साथ उतनी मूवमेंट, उतनी स्पीड रहते हुए नहीं दिख रही है और एक एंग्शियस एनर्जीज भी रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए जो भी मिड मई तक हो रहा है, कहीं एंड मे के लिए six of pentacles and a new beginning का के कार्ड्स कहते हैं कि एक गिव एंड टेक आप दोनों के बीच में रह रहा है, एक आदान प्रदान किसी भी चीज़ का हो रहा है। और देखिए यहाँ पे भी थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ लोगों के लिए देखिए इमोशंस, फीलिंग्स का एक एक्सचेंज या फिर शेयरिंग हो रही है। कुछ लोगों के लिए प्रैक्टिकल टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड एक शेयरिंग या फिर एक एक्सचेंज हो रहा है। लेकिन देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसी गिव एंड टेक में आप लोग एक बैलेंस ज़रूर मेंटेन करें, क्योंकि मैंने हमेशा कहा है कि जब भी भी रिलेशनशिप्स में बैलेंस बिगड़ता है किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके का, तभी रिलेशनशिप्स में प्रॉब्लम्स आती हैं। देखिए मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप लोग बैलेंस नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं, हो सकता है कि आप लोग बहुत ही बैलेंस तरीके से चल रहे हैं, लेकिन अगर इन द प्रोसेस आपको लगे कि ये बैलेंस बिगड़ रहा है, यानी कि एक जन ज़्यादा दे रहे हैं दूसरे जन ज़्यादा ले रहे हैं, तो इसको ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें। और देखिए न्यू बिगनिंग का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है या तो एक नई बिगनिंग हो रही है या फिर एक नई बिगनिंग आप दोनों ही चाह रहे हैं। और देखिए आपके लिए यहाँ पे ten of swords and death के कार्ड्स बहुत ही क्लियरली कह रहे हैं कि भाई ये नई बिगनिंग की एक डिज़ायर या फिर इनिशिएटिव आपकी तरफ से ज़्यादा रह रहा है। और देखिए फिर से मैं कहूँगी ये जनरल रीडिंग है तो ये नई बिगनिंग भी सबके लिए डिफ़र करेगी। यहाँ पे नई बिगनिंग का कार्ड सिर्फ और सिर्फ हमें ये कह रहा है कि किसी तरीके की एक नई शुरुआत अगेन या तो हो रही है या फिर आप दोनों करना चाह रहे हैं। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए मई 2022 की Love Tarot Reading. और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।